नमस्कार दोस्तों, क्रीसेंट एजूकेशन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है हमारे दौरा विसेश सीरीज चलाई गई है मैथामेटिक्स और रीजनिंग की हम आपको स्पैसल क्लासेज प्रोवाइट करवा रहे हैं दोस्तों यूँकि आपको हेल्प करेगी आगामी उत्राघंडे PCS के CSAT पेपर में इसके लावा SSC के एक्जाम उत्राघंडे के और भी जो गवर्मेंट एक्जाम है वहाँ पर भी आपको हेल्प करने वाली है क्योंकि पटवारी का एक्जाम हो लेकपाल का एक्जाम हो चाहे आरो एरो का एक्जाम वहाँ पर भी दोस्तों मैट्स और रीजनिंग के प्रशन पूछे जाते हैं अभी UKPSC के आपने पेपर देखे तो उसमें कितना रीजनिंग का बोल बाला रहा था चाहे लोवर PCS का पेपर हो चाहे वन चेतरा दीकारी का दोस्तों आप इस टॉपिक को बिल्कुल भी लाइटली ना लें इसको आप बिल्कुल भी इगनोर ना करें देखे आपके लिए हेलफफुल होगा अगर यह आपको आता है Maths और Reasoning को जरूर करें और रोज आप दोस्तों 8 बजे हमारे साथ जूर सकते हैं रोज 8 बजे हमारी क्लासेज आएंगी और आप डेली अगर इन क्लास को अटेंट करतें तो हम आपको गैरेंटी देता हूँ कि आपको Maths और Reasoning में अच्छा लगने लगेगा और आपको इस टॉपिक पर confidence आने लगा गया लेकिन आपको दोस्तों रोज हमारी क्लास को अटेंट करना होगा इस सीरीज को ज़्यादा साथ सपोर्ट करें और अपना बहु मूल लिये feedback भी दें अपने comment भी दें अगर आपको काम हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है कहीं हमारे काम में कोई कमी नहीं है तो जब तक आप comment नहीं करेंगे तब तक हमें पता नहीं चलेगा तो ज़्यादा स्यादा इस सीरीज को शेर करें आज हम दोस्तों search and indices के questions को करेंगे पिसले बार हमने search and indices यानि कि घातांक और करनी का आपको टॉपिक बताया था इसके अलावा हमने वर्गमूल गन्मूल भी आपको बताया था इसके अलावा आपको सैकलिसिटीज ऑफ नंबर भी बताया था उस पर बेजड हमने questions कराया थे लेगिन search and indices के questions रहे गे थे आज हम उन सारे प्रश्णों को आपको इस वीडियो के माद्यम से solve करवाएंगे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं आसान प्रश्णों से करेंगे फिर धीरे धीरे लेवल बढ़ाते हुए चले जाएंगे ठीक है अब देखे पहला प्रश्ण में आपके सामने यहाँ पर लिख रहा हूँ आपको I hope कि यह प्रश्ण अच्छे लगेंगे और पसंद आते हैं तो जरूर अपने सात्यों के बीच में share कर देना ठीक है तो आज का जो दोस्तों पहला प्रश्ण है पहले चले प्रश्ण में बढ़ने से पहले मैं आपको थोड़ा सा कल के रूल में बता दूँ मैंना आपको रूल बताया था एकी घात M गुणा एकी घात N बराबर होता है एकी घात M धन N ठीक है यहाँ पर ध्यान रखना कि जो M और N है दोस्तों ये रियल नंबर है ठीक है यहाँ पर N और M भिन्नों के रूप में भी हो सकते है ठीक है इससे कोई फरक्त नी पड़ता है ये इंटीजर के रूप में या प्राकरतिक संक्याओं के रूप में भी हो सकते है एकी घाथ m बटे A की घाथ n बरावर होता है A की घाथ m स-n इसके अलावा मैंने दुस्तां आपको एक और रूल बताया था एकी घाथ m गड़ाए इसके अलावा दोस्तों यह जो हमारे basic रूल है बागी रूल इनी से बनते हैं जैसे कि A की घाथ 0 क्या होता है जीहे फिलाल आप ये याख कड़ेगे एक जीज जीरो के बराबर ना हो तो एक ही जीरो है वो हमेशा 1 के बराबर होता है यानि की एक ही स्भी ग्म जीरो के बराबर नहीं हुने जीजीए जो के याद रखने की है जैसे की ऐ अपा un b की पावर m है तो वो a की power m बटे b की power m होता है इसी तरह से a गुणा b की power m है तो वो a की power m गुणा b की power m के बराबर होता है जहां पर ध्यान रखना कि भैजो यह m है यह जवरी नहीं है कि कोई integer हो यह दोस्तों आपका भिन्न भी हो सकता है जैसे m बराबर 1 by 2 भी हो सकता है जो rule है उस पर आपका बिल्कुल focus होना चीए उसी से according आप अन्य rule भी बना सकते है यहाँ पर आपको कोई दिकत नहीं है कि इसके अलाबा दोस्तों मैंने एक rule आपको बताया था कि एक ही घात है इसको दोस्तों मैं कहले सकता हूँ 1 upon 1 गात माइनस है इस पर आधारीत कुछ प्रश्न देख लेते हैं वहाँ से आपको इसका concept के बारे में और अच्छे से clear हो जाएगा सबसे पहले देखे एक प्रश्न देखे 81 की power है 3 बटे 4 बहुत सिंपल सा प्रश्न है देखे कैसे करेंगे जल्दी से इन प्रश्नों को करेंगे 27 देखे 81 है 81 को मैं लिखता हूँ 3 की गात 4 क्योंकि 3 गुणा 3 गुणा 3 गुणा 3 बड़ाबर होता 81 और यह हो जाएगा भई गुणा 3 बटे 4 ठीक है कल मैंने आपको बताया था rule यहाँ पर गुणा नहीं इसको गुणा 6 गुणा आदेATHा है ओब गुणा आएगा इसके बाद तो यहाँ पर क्या हो जाएगा भई 3 गुणा तीन की पावर 4 गुणा तीन बटे 4 तो देखे 4 से 4 कैंस err आउट हो जाएगा 3 की गात हो जाएगा 3 यानि कि यह 27 के बराबर हो जाएगा ठीक है आप जब भी हमारी वीडियो को देखते हैं मैथामेडिक्स और रिजनिंग की तो जरूर कॉपी और पैंसल लेके या पैनल लेके जरूर बैठे साथ साथ हमारे प्रश्णों को सॉल्व करें ठीक है इससे दोस्तों आपी का confidence level बढ़ता चला जाएगा ठीक है अब देखिए अगला प्रश्ण देखिए एक बटे 64 की पावर है माइनस दो बटे 3 ठीक है तो जिसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया था इसको आप लिख सकते हैं एक बटे 64 की पावर माइनस दो बटे 3 ठीक है लिखेंगे कैसे इसको जैसे अभी आपको रूल बताया गया ये बटे B की पावर M होता है वो होता है एक पावर M बटे B की पावर M है ना तो यहां से यही रूल का हम यूज कर रहे हैं वन की पावर माइनस दो बट्टे तीन, वन ही हो जाएगा और दोस्तों, यह उपर जाके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा तो 64 की पावर हो गया, दो बट्टे तीन अब यह प्रस्टन आपके लिए बहुत एजी हो जाएगा क्योंकि यह 4 की घात होता है, 3 और पावर में है 2 बट्टे 3, तो एकी घात, एम की घात एन, जैसे कि अब हमने बताए एकी घात, एम की घात एन, बराबर होता है एकी घात, एम गुड़ाएन, वही रूल यहाँ पर भी यूज हुआता, ठीक है, तो 4 की पावर हो जाएगा तीन गुणा, दो बट्टे 3, तो 3 से 3 कड़ी घात, तो 4 की घात, दो यानि कि 4 चको हो जाता है, 16 ठीक है, प्रशन ज्यादा जल्ले बाजी में तो नहीं हो रहे हैं, जरूर बताएगा, वैसे मेरी कोसिस है कि speed को मैं moderate टकून, लेकिन at the same time हमें बहुत सारे प्रशन भी बताने होते हैं, ठीक है चलिए, एक प्रशन में आपको और बता देता हूँ, थोड़ा सा अच्छे level का है, 625 की power है, 6.25, यह सारे प्रशन दोस्तों, बैंक P.O. परिक्षा में आ चुके हैं, इसके अलाव़ा कुछ प्रशन आपको S.S.C. परिक्षा में भी देखने को मिले होंगे, ठीक है मिलेंगे मतलब अगर आप इसको करेंगे, ठीक है ठीक है, 6.25, और यह हो जाता है 5 का square, ठीक है, बटे, 625 यानिकी 5 की घाट 4, 6.75, बटे, 5 की घाट 1.2, ठीक है, चलिए, अब हम इसको solve करते हैं, solve करते वे चले जाएंगे इसको देखिए, आपको इसको multiply करना है, 5, 4 गुणा, 6.25, और यह हो जाएगा, देखे, 5, 2 गुणा 26 करेंगे, तो 26 दो नहीं होता है, 52, यानिकी 5.2, बटे, 5, 4 गुणा, 6.75, गुणा, 5 की घाट 1.2, ठीक है, यहां तक कोई भी लिक्कत नहीं होने चीए, ठीक है, 6 चको होता है, 24.5, उसका 4 टाइम करेंगे, तो वो क्या बन जाएगा, एक बन जाएगा, तो यह हो जाएगा, पांच की घाट 25, ठीक है, पांच की घाट 25, बटे, ठीक है, यहां पर पर से सारे रूल का एक साथ प्रियोग कर सकते हैं देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया था है एक ही घात M बटे एक ही घात N बराबर होता है एक ही घात M-N ठीक है अब उपर ले जाओ चाहे निचे ले जाओ क्या फरक पड़ता है पांच की घात हो जाएगा 25 माइनस हो जाएगा 27 ठीक है ऐसे ही यहाँ पर भी आप उपर ले जाओ तो पांच की घात 5.2 माइनस 1.2 ठीक है अब इसको solve करिए पांच की घात हो जाएगा aleg 1.2 उढ़ा पांच की घात 5.2 मेंसे आक एकएक देसमला दो को माइनस करेंगे तो 2 में से 2 गया 0, 5 में से गया 4 ठीक है तो 5 की गहा 4 हो जाएगा अब आप इन दोनों को फिर से क्या करिए दोस्तों add कर देंगे तो minus 2 धन 4 4 में से 2 गया तो क्या बच जाता है 2 बच जाता है यानि कि 5 की गहा 2 बच जाता है 25 कोई भी दिकत यहाँ पर नहीं होनी चीए ठीक है अगर लगता है कि बहुत जाता फास्ट हो रहा है तो आप मेरी वीडियो को थोड़ा सा स्लो करके भी देख सकते हैं ठीक है अब कुछ ऐसे प्रशन करते हैं जो कि आपको यहाँ से x की value को find out करना है ठीक है अब आप देख सकते हैं यहाँ पर दोनों का क्या सेम है base सेम है power भले different है तो क्या हो जाएगा rule लग जाएगा 3 बच पाँच की power यहाँ पर क्या हो जाएगी power add हो जाएगी तो 3 minus 6 हो जाएगा बराबर 3 बच पाँच बराबर हो जाएगा 2x minus 1 ठीक है अब देखिए दोस्तों e की power m बराबर अगर e की power n है base अगर सेम है तो m बराबर क्या हो जाता है n के हो जाता है ठीक है यहाँ से दोस्तों क्या हो जाएगा भी 3-6 है वो बराबर हो जाएगा 2x-1 के 3 में से 6 गया, minus 3 बसता है यह हो जाएगा 2x-1 ठीक है अब दोस्तों, जिससे कि मैंने आपको बताया है पक्षानतर होगा, तो minus 1 इदर आजाएगा तो 1 बन जाएगा 1, यानि कि plus 1 بن जाएगा बराबर हो जाएगा 2x 1 में से अगर 3 जाता है तो minus 2 बसता है 2x ठीक है तो 2 से अगर आप 2 को काटिंगे तो यहाँ पर क्या बच जाएगा minus 1 बच जाएगा ठीक है क्योंकि यहाँ 2 उडा में है ठीक है तो वहाँ जाके क्या हो जाएगा divide हो जाएगा तो यानि कि x बराबर minus 1 इसका right answer हो जाएगा ओके ऐसे ही दोस्तों आप इसको कर सकते हैं एक और देखिए दोस्तों एक और प्रशन में आपको बताता हूँ जो कि बहुत अच्छा प्रशन है देखिए लगता बड़ा typical level का है लेकिन होता बहुत easy है देखिए एक प्रशन आचुका है x की गहत है a बटे x की गहत है b ठीक है और power में है a square plus b square plus a b ठीक इसके बद अगला है x की गहत b बटे x की गहत c power में है b square plus c square plus b c ठीक है यह b c multiply में है ठीक है ऐसे ही है x की गहत c बटे x की गहत a power में है c square plus a square plus a c ठीक है आपको इसकी value को निकालना है कि इसकी value क्या होगी बहुत simple सा प्रशन है जितना इट typical लगता है उतना ही easy है सबसे पहले आप क्या करिए दोस्तों इसको उपर ले जाईए क्योंकि जैसे मैं आपको बताया a की गहत m बटे की गहत n बराबर होता है a की गहत m माइनस n ठीक है आप इसका प्रयोब करिए तो यह हो जाएगा x की गहत a माइनस b ठीक है बराबर की power हो जाएगा a square plus b square plus a b ऐसे दोस्तों आप यहाँ पर भी करिए x की गहत हो जाएगा b minus c yes और power बहर से हो जाएगा b square plus c square plus b c ठीक है ऐसे दोस्तों इहाँ पर करिए x की गहत हो जाएगा c minus a और power में है x c square plus a square plus a c yes कोई भी दिकत नहीं होनी जाएगा अब चलो दूसरी pen से कर लेते हैं एक बार कोई अच्छी pen यूज कर लेते हैं देखिए a minus b है अब multiply हो जाएगा a minus b a minus b a square plus b square plus a b ठीक है multiply हो जाएगा c x b minus c multiply हो जाएगा b square plus c square plus b से ठीक है कोई भी मैं यहाँ पर कोई ऐसा कोई बड़ा कोई इतना tough question नहीं कर रहा हूँ बहुत easy question है बस आपको थोड़ा सा चौकनना रहना है ठीक है अब यहाँ पर दोस्तों क्या हो जाएगा आपको मैंने rule बताया था देखिए a cube minus b cube बराबर होता है a minus b एकस की घात a cube minus b cube ठीक है यह वाला क्या है x की घात b cube minus c cube यह है x की घात c cube minus a cube कोई भी यहाँ पर तक आप कोई doubt नहीं होना चाहिए ठीक है अब आगे करते हैं आगे देख लेते हैं कोई अच्छी सी दूसरी pen देख लेते हैं यह हो जाएगा दोस्तों कि x की घात देखे base सेम है base अगर सेम है तो आप इनको add कर दीजे a cube minus b cube फिर plus b cube minus c cube plus c cube minus a cube अब देखे a cube यहाँ पर plus में है यह minus में है यह plus में है यह minus में है यह minus में यानि कि x की घात बज़ जाएगा 0 और X की घा 0 कितना हो जाता है 1 हो जाता है तो ये देखे कितना आसान सा प्रशन है बहुत easily हम इसको कर सकते हैं ये तो मैंने आपको दिखाने के लिए थोड़ा सा इसमें लेट करी वरना बहुत जल्ली जल्ली ये प्रशन आप कर सकते हैं कोई भी दिकत नहीं होती है ठीक है चलिए अब कुछ और प्रशन देखते हैं चलिए अब कुछ और प्रशन को देख लेते हैं दोस्तों जैसे कि एक और प्रशन है जो कि बैंक पियो परिक्षा में आ चुका है थोड़ा सा इसका लेवल बहुत easy है मेरे साब सबस्क्राइब इसको easy कहूँगा मैं लेकिन कभी कबाद क्या होता है कि हमें लगता है कि प्रशन बहुत typical होगा और पता नहीं किस तरह का आएगा लेकिन होता क्या है कि उप्रशन बहुत easy होता है ठीक है जैसे एक बाइस को देख लेते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है under root 3 की power n बराबर है 81 ठीक है तो n की क्या value होगी बहुत simple सा प्रशन है और बहुत easily आप इसको कर सकते हैं ठीक है देखिए आप इसको किस तरह से करेंगे जैसे कि मैं आपको बताया था 3 की power n है जो अंडर root में होता है इसको क्या लिखा जाता है 1 by 2 लिखा जाता है ठीक है 81 ठीक and as we know that कि भाई यह क्या हो जाएगा multiply हो जाएगा तो क्या बन जाएगा n बटे 2 81 को क्या लिखा जाता है तो तीम की power 4 अब दोनों के base सेम है तो power भी सेम हो जाएगी यानि कि n बटे 2 बराबर जाएगा 4 तो n बराबर क्या जाएगा 8 तो आपका 8 right answer हो जाएगा ठीक है आप चाहें तो इसमें check भी करके देख सकते हैं आपका right answer वही आएगा ठीक है अब इसके बाद क्या है अगला प्रशन देख लेते हैं कुछ इसी टाइप का एक और प्रशन बता देता हूँ ठीक है यह सब दोस्तों आपके प्रशन पहले भी आ चुके है C.A.C.T. में भी इस तरह के प्रशन आप पूछे जाते हैं ठीक है 4 की power n बराबर है 1024 ठीक है अब आप दोस्तों इसको लिख सकते हैं 2 गुणा 2N ठीक है और इस पूरे की power है 1 by 2 मैंने square root को के लिख लिए 1 by 2 लिख लिए बराबर लिख लिए 1024 ठीक है अब इससे आगे बढ़ते हैं देखे क्या हो जाएगा यह हो जाएगा 2 की गार 2N गुणा हो जाएगा 1 by 2 बराबर हो जाएगा 1024 यह 2 से 2 कर जाएगा तो 2 की power N बराबर 1024 कुछ नहीं होता है 2 की गार 10 होता है यहां से जो N बराबर है वो 10 के बराबर होना चीए ठीक हो गया यहां तक तो कोई भी doubt नहीं हुआ होगा अभी तक आपको ठीक है एक और प्रश्ण देख लेते हैं दोस्तों जो कि बैंक पियो पर इक्षा में पूछा जा चुका है एक और प्रश्ण देख लेते हैं यहां पर यह लिखा हुआ है 8 की power है 1.3 और गुणा 4 की घात है 0.6 गुणा 16 की power है 0.2 बराबर है 2 की घात x यानि कि आपको इसकी value को निकालना है x की value को निकालना है ठीक है किस तरह से आप इस प्रश्ण को करेंगे यह बाद देख लेते हैं ठीक है तो देखे दोस्तों आपको दिया हुआ है 8 8 का मतलब है कितना होता है 2 की घात 3 और यहां पर हो जाएगा 1.3 बराबर हो जाएगा 2 की घात 2 0.6 इसको लिखा जाता है 2 की घात 4 0.2 बराबर है 2 की घात x ठीक है आपको कुछ नहीं करना है base को same कर देना है तो 13 को आप multiply करिए 3 से तो 13 तियां होता है 49 यानि कि 3.9 बचेगा ऐसे ही यहां पर हो जाएगा 6 दूनी 12 यानि कि 2 की घात 1.2 और यहां पर हो जाएगा दोस्तों 2 की घात 4 दूना होता है 8 यानि की 0.8 बराबर हो जाएगा 2 की पावर x I hope कि आपको दसमलाव में उना करना आता होगा ठीक है अब दोस्तों क्या हो जाएगा इनकी power क्या हो जाएगी add हो जाएगी कि base इनके same है और multiply हो रहा है तो यानि कि 3.9 प्लस 1.2 0.8 ठीक है तो आट दो होता है 10 और एक 9 यानि कि 19 3 और एक 4 और एक 5 यानि कि 5.9 तो यानि कि 2 की घात 5.9 बराबर बना चाहिए 2 की घात x तो base इनके same है तो x बराबर कितना हो जाएगा 5.9 हो जाएगा यानि कि 5.9 is the right answer ओके थोड़ा सा इसको चलिए अब दोस्तों कुछ ऐसे प्रशन जो कि ज़्यादा तर पूछे जाते हैं परिक्षाओं में और बहुत बार आ चुके हैं ऐसे प्रशन और या भी रेंजर की परिक्षा में भी आया था भी हाल में ही और यह लगतार इस तरह के प्रशन आते रहते हैं थोड़ा सा मैं लेवल बढ़ा देता हूँ कुशनों का देखिए सबसे पहला प्रशन में आपके सामने लिख देता हूँ तो की घाथ x बराबर है टीम की घाथ y बराबर है 6 की घाथ minus z तो आपको निकालना है 1 upon x then 1 upon y then 1 upon z की वैल्लियू को बहुत बार इस तरह के प्रशन पूछे जाते हैं ठीक है तो दोस्तों जिस chemotherapy मैंँ आपको कल भी बता है अगर A की घहत N बराबर है B तो A बराबर क्या हुता है B की घहत 1 बटे N ठीक है ये कल मेरे दोब आपको बताया गया था कि अगर मैं A का Q रूट बराबर अगर मैं B लिख़ूं तो A बराबर होता है B के Q के बराबर लेता हूँ यह तीनो A के बराबर है ठीक है यहाँ से क्या हो जाएगा दोस्तों यह हो जाएगा भई 2 की घात X बराबर मैं माल लेता हूँ A तो भई 2 बराबर हो जाएगा A की घात 1 बटे X ठीक है इसको माल लेते है equation number 1 ठीक ऐसे ही क्या करते हैं दूसरे को भी देख लेते हैं तो भई 3 की घात Y बराबर माल लेता हूँ A तो भई जो 3 बराबर है A की घात 1 बटे Y ठीक है equation number 2 यहाँ तक आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने चीए ऐसी दोस्तों मैं क्या करूँगा 6 की घात minus Z है यह भी A के बराबर होगा क्योंकि 3 A के बराबर है तो 3 गोंको मैंने 1 के बराबर माल ले है ठीक है तो भै यहाँ से 6 बराबर हो जाएगा एक एखात minus 1 बटे Z है ठीक हो गया यहाँ तक कोई भी आपको दिक्कत नहीं होने चीश यहां से देखेंगे करते हैं एक ही घात एक बट्टे X गुणा तीन की जगह पर आप लिख लेंगे एक ही घात एक बट्टे Y बराबर हो जाएगा एक ही घात माइनस एक बट्टे Z ठीक है यहां तक तो कोई भी दिकत या डाउट नहीं होना अची ठीक है अब चलिए यहां पर सेम इसको solve करते हैं काम करते हैं इसको change कर लेते हैं तो दften यहां से क्या होएगा देखे हैं आप बेस देखते हैं कि के ट्रीनों के सेम हैं तो एक ही घात पर एक बट्टे X ग हैं एक बट्टे Y वाई क्योंकि जैसे कि हमने आपको बटाया था कि बेस इनका सेम है पावर क्या होजेंगी एड़ अब यह माइनस दरजा के हो जाएगा प्लस एक बट्टे X प्लस एक बट्टे Y प्लस एक बट्टे Z बराबर हो जाएगा जिरो ठीक हो गया तो यह इसका right answer हो गया ठीक है अब इस पर बेस एक और question देख लेते हैं जिससे कि आपका doubt इन सारे questions में दूर हो जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि आपको कोई प्लस न किस तरह से करने होंगे ठीक है चलिए आगे देखते हैं एक और question को देख लेते हैं जैसे कि एक प्लस न है दो की घात X बराबर है चार की घात Y बराबर है 8 की घात Z ठीक है यह है बराबर तो आपको क्या करना है 1 upon 2X 1 upon 2X धन 1 upon 4Y धन 1 upon 6Z बराबर अगर हो 24 बट्टे 7 ठीक है आपको दे रखा है कि इसकी value 1 upon 2X धन 1 upon 4Y धन 1 upon 4Z 6Z इसकी value अगर 24 बट्टे 7 हो तो आपको Z की value को निकालना है ठीक है तो दोस्तों थोड़ा सा एक अलग टाइप का प्रशन आगे लेकिन यह उतना अलग है नहीं आप इसको बहुत सिंपली कर सकते हैं कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी दिखिए मैं आपको बताता हूँ इस प्रशन को आप किस तरह से करेंगे देखिए आप सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है 2 की घात X 4 की घात Y बराबर है 8 की घात Z तो आपने क्या करना है सबसे पहले दोस्तों इसको A के बराबर माल लेना है ठीक है तो बहुए 2 की घात अगर X बराबर है A तो यहाँ से 2 बराबर आजाएगा A की घात में 1 बटे X ठीक है इस तरह से आप इसको लिख सकते हैं ऐसे ही दोस्तों आप क्या करेंगे यह आपकी equation number 1 बन गी ठीक है एसी दोस्तों आप क्या करेंगे 4 की घात Y है 4 की घात Y बराबर है A की घात A की घात एक बटे तो आपका जो 4 है वो बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों A की घात एक बटे Y ठीक है तो लेकिन हम दोस्तों क्या करेंगे यहां पर हमें थोड़ा सा एक कुछ अलग करना पड़ेगा ठीक है थोड़ा सा हम यहां पर इसको अलग टेक्निक से हम इसको करने का प्रियास करेंगा क्योंकि दोस्तों यह इस टेक्निक से हमारे साथ यह हो नहीं पाएगा क्योंकि इस बार हमें 1 अपन 2x 1 अपन 4y 1 अपन 6z के एक को वैल्यू अलड़ी दी वी है तो आपको यहां से दोस्तों करना पड़ेगा ना क्योंकि अगर हम ऐसे करेंगे तो उस हिसाब से तो फिर यह मा माथामेडिक्स में आप जितने प्रैस्टन होते हैं प्रयास करिए कोई बात नहीं है एक बर विफल हो जाए तो आप जितने जादा विफलता आपको मिलती है लेकिन आप प्रयासों से ही सीखते चले जाते हैं ठीक है अब दोस्तों इस प्रशन को करनने की जो टैक्निक है तो थोड़ा से ठीफिरेंट रहेगे देखे टू की पावर X है बराबर मैं आप लिख सकता हूँ देखिई यह है दो की घात दो एखे तो आइससा इसको लिखा जा सकता है थीक है इसी तरह से यह हो जाएगा दोस्तों दो की घात तीन की घात Z ।हीक है तो दो की घात X ब दोनों बराबर हैं तो 2y बराबर हो जाएगा 3z इसका मतलब है कि x बराबर 2y बराबर 3z यहां से यह बहुत अच्छी सम्मी करण हमें मिल गई है ठीक है अब दोस्तों हमने इसी का प्रयोग यहां पर करना है तो देखे मैं इसको किस तरह से करूँगा यहां पर मैं इसका प् पड़ेगा हटाना पड़ेगा तो मैं x की जाएगा पर क्या रख दूँगा दोस्तों 3z तो 2 गुणा 3z ठीक है बराबर हो जाएगा प्लस सॉरी प्लस एक बट्टे 4y अब देखे 4y 4y देखे 2y बराबर है 3z देख सकते हैं आप 2y बराबर है 3z तो बहुत चार y है वो किस के बराबर होगा 6z के बराबर होगा ठीक है आप क्या करेंगे 2 से गुणा कर देंगे तो यहां पर देखे 4y क्या हो जाएगा 6z के बराबर हो जाएगा प्लस 1 अपन 6z तो है ही बराबर हो जाएगा 24 बट्टे 7 ठीक है अब आप इसको आगे से सॉल्व करिए तो यह हो फैक है 1 प्लस 1 प्लस 1 बरावर जाएगा 24 बटे 7 ठीक है अब आगे solve कर लेते हैं यह जाएगा 3 बटे 6 बरावर जाएगा 24 बटे 7 3 दुनी होता है 6 और 2Z देखें 2Z करेंगे तो यह उल्टा करेंगे तो ये भी क्या हो जाएगा उल्टा हो जाएगा ठीक है ठीक तो जाएगा भी 7 बट्टे 24 ठीक यहां से आप इसको निकाल सकते हैं यानि कि Z बराबर हो जाएगा Z बराबर हो जाएगा Z बराबर हो जाएगा 7 बट्टे 24 दो नहीं होता है 48 ठीक है तो यही दोस्तों इसका right answer होना है क्योंकि जो 2 है इनीचे चले जाएगा तो जिस z की value है दोस्तों वो 7 बटे 48 आ जाएगी I hope कि यह प्रशन आपको समझ में आ गया होगा ठीक है इसी तरह से एक और प्रशन देखते हैं जादा से जादा इस तरह के प्रशनों को आप solve करने का प्रयास करिए अलग लग style में प्रशन आ सकते हैं देखें दूसरा type एक और देख लेते हैं यहां पर हमें दे रखा है A की power X बराबर है B की power Y बराबर है C की power Z ठीक है तो B square बराबर दे रखा आपको A C B square दे रखा है A C के बराबर तो Y की value क्या होगी ठीक है अब दोस्तों यह प्रशन भी उसी तरीके से होगा जैसे कि हमने पहली technique से किया था मैं बराबर क्या माल लेता हूँ A माल लेता हूँ ठीक है तो चलिए लिखते थे हैं तो A बराबर हो जाएगा A की घात एक बटे X ठीक है इसे दर ऐसे B की power Y बराबर A है तो B बराबर क्या हो जाएगा A की घात एक बटे Y जैसे कि अब आपको पहला वाला प्रशन बताए गया ठीक है ऐसे ही C बराबर हो जाएगा A की घात एक बटे Z ठीक है आपके पास एक समीकन्ट दे रखिए कि B स्क्वार बराबर होता है A C ठीक है अगर B स्क्वार बराबर A C है यहाँ पर आप रख दीजे B स्क्वार बराबर है A इंटू C तो B यानि कि A की घात एक बटे Y का स्क्वार बराबर A इंटू C यानि कि एकी घात एक बटे X गुणा C यानि कि एकी घात एक बटे Z ठीक अब इसको आगे सॉल्व करें इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो यह देखें मल्टिपलाय हो जाएगा A की घात 2 बट्टे Y बराबर A की घात 1 बट्टे X धन 1 बट्टे Z क्योंकि base same है तो power क्या हो जेंगी add हो जाएंगी ठीक है अब यहाँ पर base same है तो power क्या होँगी बराबर होनी चाहिए यानि कि यह हो जाएगा 2 बट्टे Y बराबर 1 बट्टे X प्लस एक बट्टे z ठीक है एक बट्टे x प्लस एक बट्टे z ठीक है तो यहां से आपको दोस्तों क्या निकालना है y की value को निकालना है तो देखिए इसको कैसे करेंगे दो बट्टे y बराबर हो जाएगा आप इसमें LCM ले लेंगे z इन्टू x और x प्लस z ठीक है तो अब आप इसका दोस्तों उल्टा कर देंगे तो y बट्टे दो बराबर हो जाएगा z x बट्टे x प्लस जट ठीक है और फिर आप क्या करेंगे इस दो को multiply में ले जाएगे तो y बराबर हो जाएगा दो यहां से प्रश्णों को कर सकते हैं ठीक है बहुत अच्छे लेवल के प्रश्ण है और बार-बार यह आते रहते हैं कुछ और प्रश्ण भी देख लेते हैं इस session का एक अकरी प्रश्ण देख लेते हैं क्योंकि õर भी वैसे देखाने को तो हम आपक कई सारे प्रश्ण रहते हैं लेकिन फिर भी एक प्रश्ण हम last में कल लेते हैं कल के वीडियो में फिर हम दोस्ता आगे के कुछ और प्रश्ण को देखेंगे फिलाल एक प्रश्ण लास्ट में कल लेते हैं x बराबर है y की power a है ठीक है और y बराबर है z की power a b मतलब ठीक है और आपको कह रहा है z बराबर है x की power c ठीक है तो देन आपको a b c की value को निकालना है ठीक है x बराबर है y की power a y बराबर है z की power b और z बराबर है x की power c तो देन आपको इसकी value को निकालना है कुछ ही निकालना है दोस्तों आपको यहाँ पर value तकते वे चले जाने है देखे एक्स बराबर क्या है य की वेल्यू रखे य बराबर है जेट की पावर बी देखे तो यह हो जाएगा जेट की पावर बी की पावर ए ठीक है तो यहां से दोस्तों क्या हो जाएगा एक्स बराबर हो जाएगा जेट की पावर बी ए ठीक है अब एक्स की पाउवर 1 लिख सकते हैं यानि कि जो दोस्तों ABC होगा वह किसके बराबर होगा वन के बराबर होगा बैंक P.O. परीक्षा में परशन आ चुका है इसके अलावा S.S.C. परीक्षा में भी ये परशन पूछा जा चुका है ठीक है तो ऐसे परशन दोस्तों आपके बार-बार आते रहते हैं और पूछे जाते रहते हैं I hope कि ये वीडियो आपको पसंद में आई होगी कल कोसिस करेंगे कि आपको और कुछ अच्छे परशन बताए जाएं मैं कोसिस कर रहा हूँ कि पहले आपको लॉसप और मॉसप और बता दिया जाएं मैं अभी सिर्फ आपको बेसिक बता रहा हूँ धीरे-धीरे का लेवल बढ़ाते हुए चले जाएंगे फिर कुछ अच्छे लेवल के प्रशन करेंगे लाइक वर्क टाइम वाले जो प्रशन होते हैं इसके अलावा जो एरिया वाले प्रशन होते हैं मैंसुरेशन के कोश्चिंस होते हैं ठीक है और धीरे धीरे फिरम उनका लेवल बढ़ाते हुए चले जेंगे तो आपको वीडियो कैसी लगी जरूर कमेंट करके बताएं और अपने दोस्तों की बीच में जरूर शेर करें मिलते हैं अगली वीडियो में कल सुबह 8 बजे तिल दें टेकर और गुट बढ़ा